तो के भाई लोग, Salaar का ट्रेलर मैंने 0.25 स्पीड में देखा तो मुझे कुछ अवश्यम डिटेल्स हाथ लगी। ट्रेलर को देखने के बाद सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या Salaar Ugramm की Remake है? बहुत से लोगों द्वारा अफवाह उड़ी थी कि Salaar Prashant neel की पहली फिल्म Ugramm की Remake होने वाली है। तो यार अफवाह में कुछ तो सच्चाई होती है ना, नहीं तो कोई कैसे Remake बोलता। तो मेरे दिमाग में ये आया कि चलो थोड़ा इसके बारे में डिटेल्स निकाल ही लेते हैं। तो हमने Salaar Ugramm की Remake है कि नहीं, इसके लिए Ugramm को देखा, जबकि इससे पहले Ugramm मैंने तो नहीं देखी थी। तो Ugramm देखने के बाद मुझे Salaar और Ugramm के अंदर बहुत सारी सिमिलैरिटी नजर आई और डिटेल्स का भंडार भी मिला। तो चलिए बिना देरी करे आपके साथ शेयर करते हैं ना। तो देखिए भाई लोग, जैसा कि Salaar के ट्रेलर को देखने के बाद पता चलता है कि इसके अंदर दो दोस्तों की कहानी दिखाई जाएगी, एक देवा तो दूसरा वरदा। वहीं Ugramm के अंदर हमें अगस्त्य और बाला की कहानी देखने को मिली थी और बस यही नहीं और भी सिमिलैरिटी देखने को मिली, जैसा कि Ugramm में बाला का दोस्त अगस्त्य बचपन में ही अलग होने के बाद वह मैकेनिक का काम करता है, जबकि Salaar के अंदर भी देवा भी मैकेनिक के रोल में दिख रहा है। वहीं Ugramm के अंदर अगस्त्य द्वारा बाला का भाई मारा जाता है, जिससे ये दोनों दोस्त दुश्मन बन जाते हैं, जबकि Salaar के अंदर देवा और वरदा की दुश्मनी तो दिखाया नहीं गया है। बट यार Prashant neel ने इंटरव्यू में बताया था कि आप लोग Salaar के अंदर दो दोस्तों की दुश्मनी देखने वाले हैं, यानी Salaar के अंदर देवा से कुछ तो ऐसा होगा जिससे इन दोनों में दुश्मनी होगी। तो भाई लोग चलो मान लेते हैं कि Salaar और Ugramm में कुछ कुछ सिमिलैरिटी मिल रही है, बट Salaar को Ugramm का Remake बोलना कतई सही नहीं है, क्योंकि Salaar के अंदर बहुत कुछ डिफरेंट होने वाला है। Salaar को बहुत ही लार्ज स्केल पर बनाया गया है, जैसा कि खान साहब जैसे जंगल को किला बनाकर एक नया साम्राज्य स्टैब्लिश करना, और यहाँ पर गद्दी के लिए राजनीति और कूटनीति देखने को मिल रहा है और इंटरनेशनल लेवल पर बहुत कुछ होने वाला है। अरे यार आपने ये चीज तो नोटिस किया ही होगा कि एक हजार साल पहले कुछ डकैत आते हैं और खान साहब जंगल पर कब्जा करके अपना साम्राज्य बनाते हैं। बट इस जगह पर ऐसा क्या है भाई जिससे एक गंदी बस्ती और जंगल जैसी जगह पर इतना कुछ ग्रोथ करते दिखाया गया है, जबकि राजमन्नार की गद्दी को पाने के लिए लोग कूटनीति कर रहे होते हैं, वो भी इंटरनेशनल आर्मी बुलाते हैं और इंटरनेशनल Connection इस सीन में भी देखने को मिलता है। ये सीन पेरिस का हो सकता है। यहाँ पर बहुत सारे चर्च को भी नोटिस कर सकते हैं। अच्छा आपने ट्रेलर के अंदर टीनू आनंद को नोटिस किया? अरे भाई वही चाचा जी जो टीजर के अंदर Salaar के बारे में बता रहे होते हैं कि Salaar टाइगर, चीता और शेर से भी ज्यादा खतरनाक है। आप इस सीन में नोटिस कर सकते हैं जब वरदराज और उसके लोगों को पकड़ लेते हैं तो यहाँ पर आप टीनू आनंद को देख सकते हैं, यानी टीनू आनंद वरदराज के आदमियों में से एक होते हैं। अब इस सीन में जब एक मिसाइल से एक ट्रक को उड़ाते दिखाया जाता है तो इस ट्रक का नंबर 2021 होता है। ये किसी और चीज को इंडिकेट करता है भाई। 2021 यानी Salaar की शूटिंग 2021 में ही शुरू हुई थी तो भाई लोग प्रशांत नील ने तो सबका दिल तोड़ दिया कि Salaar केजीएफ से कनेक्टेड नहीं है, ऐसा कौन करता है यार। जबकि Salaar की हाइप बहुत ही ज्यादा थी, बट Salaar का केजीएफ से Connection ना होने की वजह से हाइप कम होती नजर आ रही है, क्योंकि रॉकी भाई के कैमियो की वजह से रॉकी फैंस बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे। अगर प्रशांत भाई ऐसा नहीं बताते तो इसके अंदर भी लोग केजीएफ से Connection निकाल ही लेते। वेल जो भी है आगे देखते हैं क्या होता है। वैसे आपकी क्या राय है Salaar के बारे में कॉमेंट करके जरूर बताएं।